नमस्कार किसान भाइयों, मैं सूर्यदेवल फिर से हाजिर हूँ आपके अपने चैनल Agriculture Guruji में। किसान भाइयों, आज हम बात करने वाले हैं गेहूं की फसल के बारे में कि गेहूं की फसल के अंदर सौ रुपये का ऐसा क्या खर्च करें कि सौ रुपये का ऐसा कौन सा प्रोडक्ट डालें जिससे कि जो हमारी गेहूं की फसल है उसका उत्पादन लगातार बढ़ जाए और किसान भाइयों को एक बहुत ज़्यादा मुनाफा देखने को मिल जाए। किसान भाइयों, इस वीडियो में मैं आपको कोई भी महंगा प्रोडक्ट नहीं बताने वाला हूं जिसमें कि आपको हज़ार रुपये का खर्च हो, पंद्रह सौ रुपये का खर्च हो, या आपको किसी का स्प्रे करना हो, या नीचे कोई कीटनाशक या कोई नीचे ग्रोथ प्रमोटर लगाना हो। ये मैं आपको मात्र सिर्फ सौ रुपये का एक ऐसा प्रोडक्ट बताने वाला हूं जिसका उपयोग करके आप अपनी गेहूं की फसल को लगातार बढ़ा सकते हैं और इसका उत्पादन जो आप लगभग अट्ठाईस से तीस कुंटल प्रति एकड़ तक निकाल सकते हैं। तो किसान भाइयों, वीडियो को आप शुरू से लास्ट तक जरूर देखें, पूरी वीडियो देखेंगे तभी आप एक सही और एक अच्छी जानकारी ले पाएंगे। यदि वीडियो को आप बीच में स्किप करते हैं, बीच में छोड़ते हैं, तो आपको एक सही जानकारी नहीं मिल पाएगी। पूरी वीडियो को आप ध्यान से देखें। मैं जिम्मेदारी लेता हूं कि सौ रुपये के मात्र खर्च से आप इतना अच्छा उत्पादन ले पाएंगे। तो शुरू करते हैं आज का अपना टॉपिक, गेहूं की फसल में ऐसा क्या डालें जिससे कि गेहूं का उत्पादन बढ़ सके। किसान भाइयों, अब तक आपने गेहूं के अंदर बहुत सारे पोषक तत्व डाल दिए होंगे, बहुत सारे खाद डाल दिए होंगे और कुछ स्प्रे भी किए होंगे, लेकिन जो तरीका मैं आज आपको बताने वाला हूँ ये बहुत ही अच्छा तरीका है। किसान भाइयों, इसका उपयोग करना भी आपको कुछ ज़्यादा कड़ी बात नहीं है, इसका उपयोग भी आप बहुत आसानी के साथ कर सकते हैं। इसके अंदर कई सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं। इसके अंदर कार्बनिक, नाइट्रोजन, पोटास, फास्फोरस और सल्फर, कैल्शियम, मैग्नीशियम आदि कई सारे पोषक तत्व इसके अंदर पाए जाते हैं। इसका उपयोग करने से आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिल सकता है। इसके अंदर आपको कुछ सूक्ष्म तत्व भी मिल जाएंगे, जैसे लोहा, मैग्नीज, जिंक, तांबा, जस्ता इत्यादि। इस तरह के भी सूक्ष्म सूक्ष्म तत्व भी इसके अंदर बहुत सारे पाए जाते हैं। इसके अंदर नाइट्रोजन की जो मात्रा पाई जाती है वह वह चार दशमलव पाँच पाँच परसेंट पाई जाती है। पोटास की मात्रा इसके अंदर जीरो दशमलव दो परसेंट होती है और फास्फोरस की मात्रा इसके अंदर एक दशमलव पाँच परसेंट पाई जाती है। किसान भाइयों, जिस प्रोडक्ट की मैं बात कर रहा हूँ इसका नाम है खली, यानी कि ये आप नीम की खली भी ले सकते हैं, आप सरसों की खली भी ले सकते हैं और भी किसी तरह की यदि खली आपको मिलती है तो आप उस खली को भी ले सकते हैं। इतने सारे पोषक तत्व ये सिर्फ आपको एक खली के अंदर मिल जाएंगे। बात करते हैं नीम की खली की, तो नीम की खली के अंदर नाइट्रोजन की मात्रा पाँच दशमलव दो परसेंट पाई जाती है, पोटास की मात्रा एक दशमलव चार परसेंट पाई जाती है और फास्फोरस की मात्रा एक दशमलव जीरो परसेंट पाई जाती है। इतने सारे पोषक तत्व होने के बाद खली के अंदर कोई भी किसान भाई इस खली का उपयोग नहीं करता है। तो किसान भाइयों, मेरा आपसे विनम्र निवेदन है कि आपको खली का उपयोग जरूर करना चाहिए। अब बात कर लेते हैं खली का उपयोग आपको किस तरह से करना है और इसकी कितनी मात्रा आपको लेनी है।
पाँच किलोग्राम खली को आपको पानी के अंदर मिक्स कर देना है और लगभग 24 से 36 घंटे तक आपको इसे पानी के अंदर मिक्स रहने देना है। किसान भाई छत्तीस घंटे के बाद जब इसकी बहुत अच्छी तरह से ये पानी के अंदर घुल जाता है, उस समय पर आपको इसे निकाल लेना है या इसे इसका घोल जो है आपको उस घोल को तैयार कर लेना है। जो घोल आपका तैयार होता है, इस घोल को आपको लगभग 100 से लेके 150 लीटर पानी के अंदर आपको इस घोल को मिक्स कर लेना है। उसके बाद किसान भाइयों, जब आप अपने खेत की सिंचाई करते हैं तो सिंचाई करते समय पानी के साथ आपको इस घोल को भी चला देना है अपने खेत के अंदर। किसान भाइयों, इससे आपको बहुत सारे फ़ायदे देखने को मिलेंगे। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया कि इसके अंदर कितने पोषक तत्व पाए जाते हैं और इसके अंदर कितने सूक्ष्म पोषक तत्व भी पाए जाते हैं। किसान भाइयों, आपको लगभग तीसरी सिंचाई पे इस काम को करना है और उसके बाद अगली सिंचाई पर भी आप इस काम को कर सकते हैं। इसके जो आपके जो मिट्टी है आपके खेत की, ये भी बहुत ज़्यादा भुरभुरी हो जाएगी और बहुत अच्छी हो जाएगी और इसके अंदर जो सभी पोषक तत्व पूरे हो जाएंगे। और ये आपको एक बहुत ही सस्ता और एक बहुत अच्छा तरीका आज मैंने आपको बताया है। इससे किसान भाइयों आपको ज़्यादा लंबा नुकसान नहीं होगा, क्योंकि किसान भाई मुझसे कह रहे थे कि इस आप आठ सौ हज़ार रुपये के खर्च के का आप पदार्थ बताते हैं जिससे कि एक एकड़ का खर्चा आ जाता है। तो किसान भाइयों, ये तरीका मैंने आपको बताया कि जिसका खर्च आपको मात्र सौ रुपये आने वाला है एक एकड़ के लिए। किसान भाइयों, यदि वीडियो मेरी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय किसान।